आज मैं आपको कैसे जादुई कैंडल के बारे में बताऊंगा जो आपको इतना शानदार प्रॉफिट दिलाता है कि बस आप हक्के बक्के रह जा सकते हैं। बस उसके लिए आपको कुछ नियम का पालन करना पड़ेगा, कुछ चीजों को ध्यान से देखना पड़ेगा, तब जाके आपके लिए ये वाला कैंडल काम करेगा। देखिए, आज हम जो बात करने वाले हैं उसको हम कहते हैं बुलिश एनगल्फिंग कैंडल। ठीक है, बुलिश एनगल्फिंग कैंडल क्या होता है? ये बुलिश एनगल्फिंग कैंडल कैसे बनता है, कैसे दिखता है? सबसे पहले इसकी बॉडी बड़ी सी होती है, ऊपर छोटा सा बिग होता है, नीचे छोटा सा बिग होता है और ये ग्रीन कलर का बनता है। ये हो गया हमारा बुलिश एनगल्फिंग कैंडल। मतलब जिस कैंडल बनने के बाद अगर आपको मार्केट ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखेगा तो आप समझ जाइएगा कि मार्केट यहां से बहुत जबरदस्त आपको एक रेंज देने वाला है। अब मैं आपको बताता हूं कि आप बुलिश एनगल्फिंग कैंडल तो दिन भर में कई सैकड़ों बनते हैं, आपको किस पे भरोसा करना है। सबसे इसकी कुछ क्राइटेरिया है, उसके बारे में आपको बता देता हूं। कम से कम ये 100 से 150 पॉइंट मार्केट गिरना चाहिए ऊपर से नीचे। पहला कंडीशन मैं आपको बता रहा हूं, इसके दो कंडीशन है। ये पहला कंडीशन है। पहला कंडीशन क्या है कि मार्केट ऊपर से नीचे आपको ये गिरता हुआ दिखना चाहिए, ये पहला कंडीशन है। और उसके बाद अगर आपको ये बुलिश एनगल्फिंग कैंडल बनता हुआ दिखता है तो आप फिर वहां से ट्रेड ले सकते हैं। ये हो गया आपका पहला कंडीशन, ये हो गया पहला कंडीशन। अब हम बात करते हैं दूसरा कंडीशन की। दूसरा कंडीशन ये होता है कि मार्केट आपको अगर कंसोलिडेट करता हुआ दिखता है किसी रेंज पे, और ये रेंज कहां पर होगा? सपोर्ट पे होगा। सपोर्ट क्या चीज होता है? जहां पे मार्केट कई बार ऊपर से नीचे आएगा, टकराएगा, फिर थोड़ा ऊपर चला जाएगा, फिर ऊपर से नीचे आएगा, फिर टकराएगा, फिर तो जिस जगह पे ये टकरा रहा है हम इसको कहते हैं सपोर्ट। ठीक है, तो यहाँ पे जब आपको ऊपर से नीचे आ रहा है, आने के बाद फिर आपको अगर एक यहाँ पे एनगल्फिंग बुलिश कैंडल दिखता है तो अब यहाँ पे समझ जाइएगा कि मार्केट यहाँ से आपको बहुत जबरदस्त एक हाइक देने वाला है, बहुत जबरदस्त आपको ऊंचाई प्रदान करने वाला है। लेकिन अभी भी आप अगर नए हैं तो आपको बहुत सारा समझ में नहीं आ रहा है, तो मैंने कुछ ऐसे इंडिकेटर्स बना रखे हैं जिसमें आप इतने शानदार, आपको मार्केट बता देगा, आपको चार्ट बता देगा, आपको इंडिकेटर्स बता देंगे कि आपको एग्जैक्टली कहां से आपको खरीदना पड़ेगा। अब देखिए, हमने अपना ट्रेडिंग व्यू खोल लिया है और वहां पर उन सारे इंडिकेटर्स को लगा दिया है। अब देखिए आप, जहां से मैं आपको बोल रहा था कि यहां से मार्केट आपको कर बोल देगा कि आपको खरीदना है। आपको अगर कैंडल समझ में भी नहीं आ रहा फिर भी आपको मार्केट यही से बोल देगा कि आपको कहां से खरीदना है। उसके बाद मोमेंटम आप जरा देखिए कितना शानदार फिर से आपको 200 पॉइंट का यहाँ पे आसानी से मोमेंटम बन जाएगा। सिर्फ यही नहीं, दिन भर में मार्केट आपको हर बार बताते रहेगा। एक यहाँ पर तीन हमने इंडिकेटर्स लगाए हैं और तीनों आपको इतना स्ट्रॉन्ग कंफर्मेशन देता है कि आपका पैसा हर रोज 200 से 300% बढ़ेगा ही बढ़ेगा, मुनाफा होगा ही होगा।
अगर आपको ये सारे इंडिकेटर्स चाहिए तो हमारे चैनल के मेंबरशिप है गोल्ड वाला, उसको आप ज्वाइन करिए। आपको इसी किस तरीके से हमने इन इंडिकेटर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, मैंने शुक्रवार को ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर रखा है। ये सिर्फ उन्हीं को दिखेगा जो लोग ये गोल्ड वाला मेंबरशिप लेंगे। आइए हम आगे बढ़ते हैं। हमारा पहला कंडीशन आपको याद होगा, 100 से लेके 150 पॉइंट मार्केट अगर ऊपर से नीचे गिरता है, उसके बाद अगर आपको एक बुलिश एनगल्फिंग कैंडल दिखता है, वहां से आप बेशक ट्रेड ले लीजिए। देखिए मार्केट यहां से गिरना शुरू हुआ, लगभग ये 44,100 पॉइंट है। यहां से मार्केट गिरता हुआ जब मार्केट नीचे आया तो लगभग इसने 200 पॉइंट की गिरावट, ऑलमोस्ट 150 पॉइंट का गिरावट मार्केट ने दिया। तो 150 पॉइंट मैंने आपको पहला कंडीशन यहाँ पे हमारा फुलफिल हो गया है, 150 पॉइंट आपको मिल गया है। तुरंत आपको यहाँ पे एक ग्रीन कलर का यहाँ पे बुलिश एनगल्फिंग कैंडल दिख गया। बस यही से आप समझ जाइए कि, कि मार्केट यहाँ से आपको बहुत जबरदस्त एक मोमेंटम देने वाला है। दूसरा, दूसरा आपको ये बताता है कि जैसे सपोर्ट के पास जब मार्केट बनता है, जैसे सपोर्ट जैसे मार्केट लेता है, वहां से अगर बुलिश कैंडल, तो देखिए मैंने आपको क्या कहा, मार्केट जब बार-बार ऊपर से नीचे आके टकराता है, फिर ऊपर चला जाता है, फिर टकराता है, तो इस 950 के लेवल को आप ध्यान से देखिए। मार्केट पिछले दिन, पिछले दिन यहाँ पे आके टकराया, वापस चला गया, तो ये सपोर्ट ले लिया मार्केट ने। इस जगह पे ध्यान से देखिए, इस जगह पे मार्केट ने सपोर्ट ले लिया, फिर अगले दिन ओपन हुआ, फिर ऊपर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर मार्केट ने सपोर्ट लिया, तो ये सपोर्ट स्ट्रांग हो गया और मजबूत हो गया। तो यहाँ पे जैसे ये बुलिश एनगल्फिंग कैंडल बना, मार्केट दोबारा ऊपर चला गया। देखा कितना आसान हो सकता है मार्केट के चार्ट को पकड़ना या मार्केट के चार्ट को समझना। अभी मैं आपको कुछ बैक टेस्ट करवा के दिखाता हूं। पिछला दिन का भी आप ले सकते हैं। मार्केट तो चलिए यहाँ पे क्लोज हो गया, लेकिन देखेंगे तो यहाँ पे भी सपोर्ट पे मार्केट ने एक एनगल्फिंग कैंडल दिया। चलिए हम एक दो और आपको मैं दिखा देता हूं ताकि आपको एक अच्छा सा समझ में आ जाए। देखिए मैं आपको क्या कह रहा था, उन सब चीजों को थोड़ा सा याद करिए। मैंने कहा था जब मार्केट किसी सपोर्ट लेवल पे आके कंसोलिडेट करता है, जब आपको कंसोलिडेशन नजर आएगा, आप समझ जाइएगा कि मार्केट आपको अब एक अच्छा खासा मूव देने वाला है। तो ध्यान से देखेंगे तो ये कंसोलिडेशन जोन है और उसके बाद ये कैंडल बन रहा है, और इसी के साथ ही आप मार्केट में फिर से एक बहुत बड़ा मूव ले सकते हैं। ये हो गया आपका दूसरा। चलिए मैं आपको और ढूंढ के दिखाता हूं, आप चिंता ना करें, आपको एक से एक शानदार चीज मैं आपको दिखाने। देखिए ये चैनल सिर्फ और सिर्फ, ये देखिए हम और एक जगह पे आ गए। इस दो कैंडल को देखिए, यहाँ पे, यहाँ पे ग्रीन वाले कैंडल को देखिए, ये भी आपके लिए ही है और ये कहाँ पे बना है, ये सपोर्ट लेवल पे बना है। ध्यान से देखिए जरा, मार्केट ऐसे आ रहा है, यहाँ से जाके ये सपोर्ट एक यहाँ पे जनरेट कर रहा है। यहाँ पे सपोर्ट जैसे मार्केट ने लिया, यहाँ से देखिए कैसा शानदार आप। लेकिन हाँ एक बात याद रखिएगा, हमेशा जब बुलिश एनगल्फिंग कैंडल बनता है तो अगला कैंडल उसके ऊपर क्लोज होना चाहिए, that is must.
बुलिश एनगल्फिंग Candle तभी एक्टिवेट होगा जब अगला कैंडल उसके ऊपर क्लोज होगा, अदरवाइज आप भागिए मत। लोगों का सबसे बड़ा एक प्रॉब्लम है, लोग ट्रेड लेने के लिए बहुत जल्दबाजी करते हैं, पूरे वीडियो को देखते नहीं है, फास्ट फॉरवर्ड करके देखते हैं, सोचते हैं अरे हमने वीडियो देख लिया और कल से ट्रेडिंग चालू और हम जीत जाएंगे। ऐसा नहीं होता, आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा, क्योंकि वीडियो के बीच में, वीडियो के अंत तक शानदार और टिप्स आते हैं, शुरुआत में उतने सारे नहीं होते क्योंकि हम एक फ्लो में चलते हैं। याद रखिएगा, engulfing candle, bullish engulfing candle तभी एक्टिवेट होगा जब अगला कैंडल उसके ऊपर क्लोज होगा, अदरवाइज एक्टिवेट नहीं होगा। जब तक उसके ऊपर क्लोज नहीं होगा तब तक आप ट्रेड मत लीजिए, तब तक आप वेट करिए। जैसे ही ये ऊपर में ये यहाँ पे क्लोज दिया, यहाँ से देखिए मार्केट कितना बड़ा शानदार यहाँ पे रैली लेके गया। हाँ, उस दिन के मोमेंट मोमेंटम के हिसाब से आपको ये छोटा दिख रहा है, उसके बावजूद भी लगभग ये आपको पचहत्तर पॉइंट दे रहा है। तो बैंक निफ्टी में पचहत्तर पॉइंट कम नहीं होते, लेकिन जिस दिन आपको मोमेंटम मिलेगा ना, उस दिन ये कैंडल आपको बहुत ज्यादा बड़ा तगड़ा, देखिए ये और एक आ गया। बातें करते करते ही आपके सामने ये चीज देखिए, कंसोलिडेशन, स्ट्रांग मोमेंटम, स्ट्रांग आपके लिए बुलिश कैंडल यहाँ पे दिख रहा है, बुलिश कैंडल आ गया यहाँ पे, ध्यान से देखिएगा, इन सारी चीजों को देख के ही आप सीखेंगे। ये बुलिश एनगल्फिंग कैंडल, अगला कैंडल उसके ऊपर क्लोज हो रहा है, बस ट्रेड ले लीजिए, आराम से ट्रेड आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप पूरे दिन भर में बहुत, ये और एक देखिए bullish engulfing support, bullish engulfing, ऊपर वाला उसके ऊपर क्लोज हुआ, अगला वाला कैंडल ऊपर क्लोज हुआ, देखिए कितना शानदार मोमेंटम। तो ये कैसे संभव है? ये संभव सिर्फ और सिर्फ ज्ञान और प्रैक्टिस। सिर्फ ज्ञान होने से नहीं होता है, सिर्फ ज्ञान होने से आप जान सकते हैं, अंदाजा लगा सकते हैं, अनुमान लगा सकते हैं, पर ट्रेड कब लेंगे? जब मन कहेगा। मन कब कहेगा? जब प्रैक्टिस होगा। प्रैक्टिस कब होगा? जब आप हाथ में डिवाइस लेके बैठेंगे और मन में सोचेंगे कि नहीं, हाँ मुझे प्रैक्टिस करना है, एक बार में शायद मैं सफल नहीं होऊंगा, मैं शायद दो बार में, मैं तीन बार, चार बार, जब तक आप लगातार अपने एक सोच को रख के प्रैक्टिस करते रहेंगे, उसके बाद जाके आप सफल होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।